मैं हूं अल्फी और आप देख रहे हैं Tatkal News Live. तेरी बातों में ऐसा उलझा जिया 9 फरवरी को सिनेमाघरों में रिलीज हो गई है। मूवी में शाहिद कपूर, कृति सेनन, धर्मेंद्र और डिम्पल कपाड़िया लीड रोल में हैं। शाहिद कपूर और कृति सेनन की तेरी बातों में ऐसा उलझा जिया की कहानी एक रोबोट की है। ये रोबोट कृति सेनन है और शाहिद कपूर को इससे प्यार हो जाता है। फिर शाहिद कपूर अपने रिश्ते को आगे बढ़ाने के लिए इसे अपने फैमिली के पास मिलाने लेके जाते हैं। वो नहीं जानते कि वो एक रोबोट है। इस तरह कई कंफ्यूजन होती है और कमज़ोर वन लाइनर्स के ज़रिए हंसाने की कोशिश की जाती है। फर्स्ट हाफ जैसे तैसे कट जाता है, लेकिन दूसरे हाफ में देखने वाला ही हाफने लग जाता है। कुल मिलाकर कमज़ोर कहानी के ज़रिए फिल्म को बढ़ाने की कोशिश की जाती है, लेकिन ये फिल्म कहीं नहीं जाती है और अंत आते आते दिमाग की बत्ती बुझ जाती है। तेरी बातों में ऐसा उलझा जिया एक्टिंग के मामले में भी बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं जगाती है। कृति सेनन ने काफ़ी कोशिश की सिफ्रा का किरदार निभाने के लिए, लेकिन वो कुछ भी यादगार नहीं कर पाती है। शाहिद कपूर इस कैरेक्टर में जमते नहीं हैं और एक्टिंग के मामले में कहीं ना कहीं आउट हो जाते हैं। इस तरह जिस तरह की केमिस्ट्री की उम्मीद शाहिद कपूर और कृति सेनन से थी, वो देखने को नहीं मिली।